नमस्कार दोस्तों, Civil Affairs चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम Ghatnasaar samsamyik अर्धवार्षिकी current affairs 2023-24 देख रहे हैं, जिसमें हम छः महीने के current affairs देखेंगे, जो कि जुलाई से लेकर के दिसंबर 26 2023 तक के current affairs हैं। साथ ही साथ UPSC, UPPSC, MPPSC, BPSC, CGPSC, UKPSC, RAS, EPFO, APFC, RO, ARO, assistant professor, TET तथा अन्य स्टेट एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए वन लाइनर्स तथा कुछ टॉपिक्स को देखेंगे। आज का हमारा टॉपिक है दिव्यांगजनों के लिए देश का पहला उच्च तकनीकी खेल प्रशिक्षण केंद्र खोला गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर में दिव्यांगजनों के लिए देश के पहले उच्च तकनीकी वाले खेल प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन 2 अक्टूबर 2023 को किया, जिसका नाम पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है। इस पहल का उद्देश्य खेलों के खेलों में समान अवसर प्रदान करना, प्रतिभा को बढ़ावा देना और विभिन्न खेल विषयों में भागीदारी को प्रोत्साहित करना है। दिव्यांग खेलों के लिए अटल बिहारी प्रशिक्षण केंद्र में देश भर के दिव्यांगजन अभ्यास और प्रशिक्षण ले सकते हैं। विकलांग खेलों के लिए अटल बिहारी प्रशिक्षण केंद्र एक महत्वपूर्ण सुविधा केंद्र है। यह महत्वपूर्ण पहल सभी के लिए खेल समावेशिता और पहुंच को बढ़ावा देने के लिए हमारे देश की प्रतिबद्धता को रेखांकित करती है। विकलांग खेलों के लिए अटल बिहारी प्रशिक्षण केंद्र विकलांग व्यक्तियों को खेलों में समान अवसर प्रदान करने, उनकी प्रतिभा को बढ़ावा देने और विभिन्न खेल विषयों में उनकी भागीदारी को प्रोत्साहित करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम का प्रतिनिधित्व करता है। इस केंद्र की स्थापना के लिए 34 एकड़ क्षेत्र में एक सौ इक्यावन दशमलव एक छः करोड़ के बजट को मंजूरी दी गई है। दुनिया के पहले थ्री डी प्रिंटेड मंदिर का अनावरण तेलंगाना में हुआ। दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर तेलंगाना के हैदराबाद स्थित केरल के सिद्दीपेट जिले के बुरुगुपल्ली में स्थित एक अभूतपूर्व संरचना है, जिसका अनावरण 28 नवंबर 2023 को किया गया। तीन महीने की थ्री डी प्रिंटिंग प्रक्रिया के माध्यम से हासिल किया गया यह अभिनव निर्माण एक महत्वपूर्ण तकनीकी मील का पत्थर है। मंदिर का निर्माण हैदराबाद के अपसूजा इंफ्राटेक अपसूजा इंफ्राटेक ने एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशंस प्रदाता सिपली फोर्स क्रिएशंस के सहयोग से किया है। 4000 वर्ग फीट में फैला और 35.5 फीट की ऊंचाई पर स्थित इस मंदिर के तीन अलग-अलग हिस्से हैं। विशेष रूप से मंदिर में तीन गर्भगृह और तीन गोपुरम शिखर हैं, प्रत्येक एक अलग देवता को समर्पित है। इन गर्भगृहों में भगवान गणेश को समर्पित एक मोदक, भगवान शंकर को समर्पित एक चौकोर शिवालय और देवी पार्वती के लिए एक कमल के आकार का मंदिर शामिल है।
इन पवित्र स्थानों को स्थानीय रूप से विकसित सामग्रियों और सॉफ्टवेयर के साथ साथ एक इन हाउस सिस्टम का उपयोग करके सावधानीपूर्वक डिज़ाइन किया गया है। गर्भगृह 3D printing तकनीकी की सरलता को प्रदर्शित करता है। मंदिर के शेष तत्व जैसे खंभे, स्लैब और फर्श पारंपरिक भवन तकनीकों का उपयोग करके बनाए गए हैं। राज्य के हर ज़िले में हॉल मार्किंग केंद्र की स्थापना करने वाला केरल देश का पहला राज्य बना। अक्टूबर 2023 में इडुक्की में हॉल मार्किंग केंद्र की उद्घाटन के साथ ही केरल भारत का पहला राज्य बन गया है, जिसके सभी चौदह जिलों में हॉल मार्किंग केंद्र हैं। 2022 के आंकड़ों के अनुसार केरल में सोने का कारोबार लगभग 250 टन की वार्षिक बिक्री के साथ रुपए एक लाख करोड़ से अधिक का है। राज्य में लगभग बारह हजार स्वर्ण व्यापारी हैं, जिनमें से अधिकांश के पास बीआईएस पंजीकरण है। बीआईएस हॉलमार्किंग केवल दो दो आम से अधिक वजन वाले टुकड़ों पर लागू होता है। दो ऑन से अधिक वजन वाले टुकड़ों पर लागू होता है। ऑन सोने की माप करने की इकाई है। पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना तीन नवंबर 2023 को केंद्रीय पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने महाराष्ट्र के मुंबई में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के घरेलू परिचालन का शुभारंभ किया। तो तीन नवंबर 2023 की बात है, केंद्रीय पत्तन है, सेंट्रल पोर्ट है और पोर्ट परिवहन और जलवाह जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल जी ने महाराष्ट्र के मुंबई में अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के घरेलू परिचालन का शुभारंभ किया। ये अपनी तरह का पहला है। Costa Cruise Italy Carnival Corporation का हिस्सा है, जो प्रतिष्ठित क्रूज ब्रांडों, जो प्रतिष्ठित क्रूज ब्रांड जो हैं, उनके साथ दुनिया के सबसे बड़े क्रूजिंग समूहों में से एक है। मंत्रालय द्वारा हाल ही में आयोजित वैश्विक समुद्री सम्मेलन के दौरान भारत ने दो तक पाँच करोड़ क्रूज यात्रियों का लक्ष्य निर्धारित किया है। सरकार अंतर्राष्ट्रीय मानकों और प्रथाओं के अनुरूप सुसंगत क्रूज पर्यटन नीति शुरू करने की भी योजना बना रही है। यूनेस्को के सृजनात्मक शहर नेटवर्क में कोझिकोड और ग्वालियर शामिल हो गए हैं। तो यूनेस्को ने सृजनात्मक शहर नेटवर्क की अक्टूबर 2023 में जारी नवीनतम सूची में केरल के कोझिकोड को साहित्यिक शहर और मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत के शहर के रूप में स्थान दिया गया है। विश्व शहर दिवस 31 अक्टूबर 31 अक्टूबर पर यूनेस्को के महानिदेशक आड्रे अजोले ने 55 शहरों को विभिन्न सृजनात्मक क्षेत्रों के लिए नामित किया है। यूनेस्को का सिटीज़ नेटवर्क सात श्रेणियों में वर्गीकृत शहरों का नेटवर्क है।
इसमें शिल्प और लोक कला में डिज़ाइन, फ़िल्म, गैस्ट्रोनॉमी, साहित्य, मीडिया, कला और संगीत जैसे क्षेत्र शामिल हैं। कोझिकोड और ग्वालियर के यूनेस्को क्रिएटिव शहर सूची में शामिल होने के बाद भारत के शहरों की संख्या आठ हो गई है। नामी शहरों का चयन उनकी विकास कार्यनीति में संस्कृति और सृजनात्मकता को बढ़ावा देने की प्रतिबद्धता के आधार पर किया जाता है या किया गया है। वैश्विक स्तर पर जिन तिरपन अन्य रचनात्मक शहरों को सूची में शामिल किया गया है, उनमें प्रमुख है बुखारा, शिल्प एवं लोक कला के लिए, कैसाब्लांका मीडिया के लिए, चोंग किंग डिज़ाइन के लिए, काठमांडू फ़िल्म उद्योग के लिए, रियो डी जेनेरियो ये है साहित्य के लिए, और उलान बटोर उलान बटोर है शिल्प एवं लोक कला के लिए। मंगोलिया में पड़ता है उलान बटोर। नए नामित क्रिएटिव शहरों को पुर्तगाल के ब्रागा में प्रस्तावित यूसीसीएन वार्षिक सम्मेलन 1 से 5 जुलाई 2024 में अगले दशक के लिए युवाओं को मेज पर लाना विषय के तहत भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया है। यूनेस्को के इस नेटवर्क में अब 100 से अधिक देशों के 350 शहर शामिल हैं। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के दमोह में है। तो एक महत्वपूर्ण विकास के तहत मध्य प्रदेश का दमोह जिला देश के सबसे बड़े बाघ अभ्यारण्य का घर बनने जा रहा है, जो वन्यजीव संरक्षण के प्रयासों में प्रगति का प्रतीक है। केंद्र सरकार ने नोरादेही अभ्यारण्य को दमोह ज़िले के दुर्गावती अभ्यारण्य में विलय करने के प्रस्ताव को नवंबर में मंजूरी देते हुए अधिसूचना जारी कर दी है। अब यह देश का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य होगा। इसे 2300 यानी 2300 वर्ग किलोमीटर में फैले विशाल बाघ अभ्यारण्य के रूप में बनाया जाएगा। रिजर्व दमोह ज़िले के जबेरा क्षेत्र के आसपास केंद्रित होगा और इससे क्षेत्र में पर्यटन और विकास को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है। इस बाघ अभ्यारण्य का विस्तार सागर, दमोह एवं नरसिंहपुर जिलों में होगा, जो राज्य का सातवां बाघ अभ्यारण्य होगा। नया बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र की बाघ आबादी के लिए एक सुरक्षित आश्रय प्रदान करेगा, जो वर्तमान में 16 है। बुंदेलखंड का दमोह जिला पिछले इलाकों में शामिल है, लेकिन इस टाइगर रिजर्व के बनने से क्षेत्र में पर्यटन का विकास होगा। वन विभाग फ़िलहाल अगले दो से तीन महीनों के भीतर टाइगर रिजर्व स्थापित करने पर काम कर रहा है।
तमिलनाडु के नीलगिरी तहर के संरक्षण की परियोजना। तमिल तमिलनाडु सरकार ने अपने राजकीय पशु नीलगिरी तहर बकरे की एक प्रजाति है, का संरक्षण करने के लिए 12 अक्टूबर 2023 को महत्वाकांक्षी कार्यक्रम नीलगिरी तहर परियोजना शुरू की है। तो नीलगिरी तहर क्या है? एक बकरी की प्रजाति है, गोट की प्रजाति है। स्थानीय रूप से चराई आदू के नाम से चर्चित नीलगिरी तहर पश्चिमी घाट की एक लुप्तप्राय प्रजाति है। नीलगिरी तहर खड़ी चट्टानों पर चढ़ने के दौरान गुरुत्वाकर्षण को मात देने के अपने कौशल के लिए जानी जाती है। इन पहाड़ी बकरियों को माउंटेन मोनार्क कहा जाता है। इस परियोजना का उद्देश्य पारिस्थितिकी के प्रति बेहतर समझ विकसित करना और नीलगिरी तहर का उसके ऐतिहासिक पर्यावासों में पुनर्वास सुनिश्चित करना है। नीलगिरी तहर पर मंडरा रहे खतरों का समाधान करना एवं उसके बारे में लोगों को जागरूकता भी इस परियोजना के उद्देश्यों में शामिल है। नीलगिरी तहर पश्चिमी घाट की एक लुप्तप्राय प्रजाति है। नीलगिरी तहर का उल्लेख संगम तमिल साहित्य में भी मिलता है। दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का वाराणसी में उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 18 दिसंबर 2023 को वाराणसी में निर्मित दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वरवेद स्वरवेद महामंदिर का उद्घाटन किया। यह मंदिर एक सात मंजिला मेडिटेशन सेंटर है जो तीन लाख वर्ग फीट में फैला है। इस सेंटर में एक साथ बीस हज़ार लोग ध्यान लगा सकते हैं। मंदिर को कमल के फूल की आकृति में तैयार किया गया है, जिसकी दीवारों पर चार हज़ार वेदों के श्लोक अंकित हैं। मंदिर की भव्य नक्काशी की गई है। मंदिर की सात मंजिलें सात चक्रों को समर्पित है। भारत के बाहर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर अमेरिका के न्यू जर्सी के रॉबिन्स विले टाउनशिप में बने B A P S Swaminarayan Akshardham मंदिर का उद्घाटन 8 अक्टूबर 2023 को किया गया। एक सौ तिरासी एकड़ में फैले इस मंदिर की माप है 255 फीट गुणे दो सौ तीन सौ पैंतालीस फीट गुणे एक सौ इक्यानवे फीट, यानी 255 फीट इंटू 345 फीट इंटू 191 फीट और इसमें 14,000 से अधिक मूर्तियों एवं प्रतिमाओं को दर्शाया गया है। भारत के बाहर बना सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कंबोडिया का अंकोरवाट मंदिर है जो 500 एकड़ 500 एकड़ के क्षेत्र में विस्तारित है। नई दिल्ली स्थित अक्षरधाम मंदिर 100 एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। सत्रह दिनों के बाद सिलकियारा सुरंग के अंदर से बचाव अभियान पूरा हुआ। उत्तराखंड के उत्तरकाशी स्थित यमुनोत्री यमुनोत्री राष्ट्रीय जल राजमार्ग पर निर्माणाधीन सिलकियारा सुरंग में फंसे सभी इकतालीस निर्माण श्रमिकों को सत्रह दिन के भीतर अधिक प्रयासों के बाद सुरंग से 28 नवंबर 2023 को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया।
तो ये उत्तरकाशी में सिलक्यारा टनल बन रही थी उत्तराखंड ज़िले में, तो वहाँ पर निर्माण कार्य करते हुए सुरंग का एक हिस्सा धंस गया था, जिसकी वजह से मजदूर फंस गए थे। सुरंग दो, दोनों तरफ से बनाई जा रही थी, तो उनको निकालने में बड़ी मशक्क़त हुई। तो वर्टिकल खुदाई के बाद इस सुरंग से लोगों को निकाला गया और इसके लिए रैट माइनर्स को बुलाया गया था। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ और उत्तराखंड राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल एसडीआरएफ की टीमों ने पहिएदार स्ट्रेचर पर एक एक करके 900 मिलीमीटर की पाइप के द्वारा श्रमिकों को बाहर निकाला। सुरंग से बाहर आने के बाद श्रमिकों का साइट पर चिकित्सा पेशे पेशेवरों द्वारा इलाज किया गया। बचाए गए श्रमिकों को गर्म कपड़े और चिकित्सा मनोवैज्ञानिक का परामर्श प्रदान किया गया। मजदूरों को बचाने के लिए चलाए गए रेस्क्यू ऑपरेशन में ऑगर मशीन से सैंतालीस मीटर तक खुदाई की गई थी। भोजन और अन्य आवश्यक वस्तुएं भेजने के लिए छः इंच चौड़ी पाइपलाइन सुरंग में बिछाई गई थी। इस बचाव अभियान में रैट होल खानिकों या रैट माइनर ने 24 घंटे से भी कम समय में अंतिम 10 मीटर की खुदाई करने में महत्वपूर्ण भूमिका उस समय निभाई जब अमेरिका की ऑगर ड्रिल मशीन खुदाई के दौरान टूट गई। रैट होल माइनर इसलिए भी चर्चा में रहे क्योंकि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी ने 2014 में मेघालय में रैट होल खनन तकनीकी का उपयोग करके कोयला खनन पर प्रतिबंध लगा दिया था। कोयला निकालने के लिए रैट होल खनन का उपयोग आमतौर पर तीन से चार फीट ऊंची संकरी सुरंगें खोदने के लिए किया जाता है, जिसमें केवल एक व्यक्ति के उतरने और कोयला निकालने की व्यवस्था होती है। सिलक्यारा सुरंग में 60 मीटर के हिस्से में मलबा गिरने के बाद ये मजदूर 12 नवंबर से सुरंग में फंसे हुए थे। इन 41 श्रमिकों में से 15 झारखंड से, 8 उत्तर प्रदेश से, 5 5 उड़ीसा और बिहार से और शेष असम से, पश्चिम बंगाल से, हिमाचल प्रदेश से और उत्तराखंड से थे। उत्तराखंड में स्थित सिलक्यारा बैंड बड़कोट सुरंग चार धाम ऑल वेदर रोड परियोजना का हिस्सा थी। सुरंग को 4.5 किलोमीटर 2.8 मील लंबा बनाने की योजना है। यह धरासू को यमुनोत्री से जोड़ेगा। इसका निर्माण नवयुग इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। मजदूरों को सुरंग से सुरक्षित बाहर निकालने में इंटरनेशनल टनलिंग एक्सपर्ट ऑस्ट्रेलिया के आर्नोल्ड डिक्स की भूमिका भी महत्वपूर्ण रही। प्रोफेसर डिक्स भूमिगत और परिवहन बुनियादी ढांचा विशेषज्ञ हैं। उन्हें भूमिगत सुरंग निर्माण का दुनिया का शीर्ष विशेषज्ञ माना जाता है। आईआईएल द्वारा बच्चों के लिए खसरा और रुबेला टीका माबेला लॉन्च किया गया।
इस लाइव एटेन्यूएटेड एमआर वैक्सीन को वियतनाम के पॉलीवैक इंस्टीट्यूट के साथ इंडियन इम्यूनोलॉजिकल ने विशेष साझेदारी में विकसित किया है। माबेला को तमिलनाडु के उधगमंडलम ऊटी उधगमंडलम ऊटी में IIL division human biological institute HBI के 25वें समारोह के हिस्से के रूप में 25 नवंबर 2023 को लॉन्च किया गया। व्यापक मानव नैदानिक परीक्षणों के माध्यम से टीका सुरक्षित और प्रभावी साबित हुआ है। यह विश्व स्तर पर लगभग एक लाख बच्चों की जान लेने वाले घातक खसरे और रुबेला को नियंत्रित करने की तत्काल आवश्यकता को संबोधित करेगा। उन्नीस में आईआईएल का एक प्रभाग ह्यूमन बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट एचबीआई की स्थापना ऐसे समय में की गई थी जब स्वदेशी टीकों की आवश्यकता सर्वोपरि थी। इसने उन्नीस में भारत का पहला सुरक्षित वेरोसेल रेबीज वैक्सीन अभयरब विकसित किया, जिसने दर्दनाक तंत्रिका ऊतक टीकों को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने का मार्ग प्रशस्त किया। अभयरब वर्तमान में दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाला एंटी रेबीज वैक्सीन है। तंजानिया के राष्ट्रपति की भारत यात्रा। तंजानिया की राष्ट्रपति सामिया सुलुह हसन ने अपने देश के उच्च स्तरीय शिष्टमंडल के साथ 8 से 10 अक्टूबर 2023 को भारत की यात्रा की। आठ वर्षों से भी अधिक समय के पश्चात तंजानिया के किसी, किसी राष्ट्रपति ने भारत की यह यात्रा की थी। कितने वर्षों के पश्चात? आठ वर्षों से भी अधिक समय के पश्चात। नई दिल्ली में औपचारिक स्वागत के बाद 9 अक्टूबर 2023 प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ द्विपक्षीय मुद्दों पर उनकी बातचीत हुई। बेहद गर्मजोशी व सौहार्दपूर्ण माहौल में संपन्न इस वार्ता में द्विपक्षीय, क्षेत्रीय व अंतर्राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर विचार दोनों नेताओं ने साझा किए। दोनों देशों के बीच बने घनिष्ठ सौहार्दपूर्ण व सहयोगात्मक संबंधों की प्रशंसा करते हुए दोनों पक्षों ने स्वीकार किया कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की जुलाई 2016 की तंजानिया यात्रा से द्विपक्षीय संबंध और अधिक गहरे हुए हैं। द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत बनाने के उद्देश्य से दोनों देशों के आपसी द्विपक्षीय रिश्तों को रणनीतिक साझेदारी स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप के स्तर पर ले जाने की घोषणा दोनों पक्षों ने की और कहा कि रणनीतिक साझेदारी से दोनों देशों को समुद्री सुरक्षा, रक्षा सहयोग, विकास साझेदारी और व्यापार और निवेश जैसे कई क्षेत्रों में संयुक्त रूप से काम करने में मदद मिलेगी। White shopping information, white shipping information, white shipping information असैन्य जहाज़ मूवमेंट की पहले से दी गई जानकारी।
साझा करने, खेलकूद, सांस्कृतिक आदान प्रदान, समुद्री उद्योग के क्षेत्र में सहयोग के अतिरिक्त तंजानिया में एक औद्योगिक पार्क की स्थापना आदि से जुड़े छह विभिन्न समझौतों पर हस्ताक्षर वार्ता के दौरान किए गए। तो क्या क्या चीज़ें थी? वाइड शिपिंग इंफॉर्मेशन थी, जिसको हम कहते हैं असैन्य जहाज़ मूवमेंट्स के पहले दी गई जानकारी, उसको साझा करने के लिए वाइड शिपिंग इंफॉर्मेशन साझा करने, खेलकूद, तो इसमें बेसिकली खेलकूद से रिलेटेड जितने भी नए नए इनिशिएटिव्स हैं उनको लाने की बात की गई। सांस्कृतिक आदान प्रदान समुद्री उद्योग के क्षेत्र में, तो कल्चरल जो आदान प्रदान है, समुद्री जो ट्रेड हो रहा है, ओशियन ट्रेड है, उसके क्षेत्र में सहयोग के अतिरिक्त तंजानिया में एक औद्योगिक पार्क, इंडस्ट्रियल पार्क बनाने और उसकी स्थापना आदि से जुड़े छः एमओयू साइन हुए। इसके अतिरिक्त पर्यटन, समुद्री व्यापार, सेवाओं व बुनियादी ढांचे, लॉजिस्टिक्स, समुद्री वैज्ञानिक अनुसंधान, रिसर्च व्हीकल्स बनाना और बहुत सारी चीज़ें बनाना, समुद्री खनन व महासागर संरक्षण सहित नीली अर्थव्यवस्था, ब्लू इकॉनमी के क्षेत्र में भारत के साथ सहयोग करने में रुचि तंजानिया की ओर से व्यक्त की गई। स्थानीय मुद्राओं में द्विपक्षीय व्यापार का विस्तार करने की इच्छा दोनों नेताओं ने वार्ता में व्यक्त की। भारत की ओर से तंजानिया को दी गई एक दशमलव एक अरब डॉलर से अधिक की क्रेडिट लाइन पर तंजानिया की ओर से संतोष व्यक्त किया गया। जंजीबार में आईआईटी मद्रास के परिसर की स्थापना के लिए भारत की प्रशंसा तंजानिया की ओर से की गई। तंजानिया के international big cat alliance IBCA तथा global biofuel alliance global biofuel alliance GBA में शामिल होने के निर्णय का भारत ने स्वागत किया तथा 2028-29 में सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्य सदस्यों के लिए भारत की उम्मीदवारी के समर्थन के लिए तंजानिया के समर्थन की सराहना भारत की ओर से की गई। तो यूनाइटेड नेशन की सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यता की बात हो रही है, जिसमें 10 सदस्य चुने जाते हैं। उस चीज़ की बात के लिए तंजानिया ने भारत को समर्थन दिया है। आतंकवाद के सभी रूपों की कड़ी निंदा भी वार्ता के पश्चात जारी साझा बयान में की गई। भारत तंजानिया संबंधों को और मजबूती प्रदान करते हुए मेहमान राष्ट्रपति सामिया सुलूहू हसन को डायरेक्टरेट की मानद उपाधि से जेएनयू जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय ने 10 अक्टूबर को सम्मानित किया। इसके लिए संसार संस्थान के प्रति गहरी कृतज्ञता मेहमान राष्ट्रपति ने व्यक्त की। जेएनयू द्वारा मानद उपाधि से सम्मानित की जाने वाली वह पहली ही महिला है।
भारत की पहली वर्टिकल विंड टनल की बात कर लेते हैं। भारतीय सेना ने हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले के बकलोह में special forces training school SFTS में अपनी पहली वर्टिकल ऊर्ध्वाधर विंड टनल डब्ल्यूडब्ल्यूटी स्थापित की। भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने 25 अक्टूबर 2023 को वर्टिकल विंड टनल डब्ल्यूडब्ल्यूटी का उद्घाटन किया। इसे विशेष बलों के प्रशिक्षण बुनियादी ढांचे को बेहतर करने और अत्यधिक ऊंचाई से हवा में छलांग लगाने वाले सैनिकों के लिए ऐतिहासिक कदम माना जा रहा है। यह उन्नत पवन सुरंग भारतीय सेना में अपनी तरह की पहली सुरंग है और इसका उद्देश्य सैन्य प्रशिक्षण विधियों में क्रांतिकारी बदलाव लाना है। वर्टिकल विंड टनल एक फ्री फॉल सिमुलेटर के रूप में कार्य करता है जो विभिन्न combat free free fall, combat free fall हजारों फीट की ऊंचाई से पैराशूट्स के साथ कूदना, जो कूदते हैं पैराशूट के साथ लोग, स्थितियों का अनुकरण करने के लिए विशिष्ट गति पर हवा का एक स्तंभ बनाता है। तो जो लोग पैराशूटर्स होते हैं, फ्री फॉल करते हैं, पैराशूट यूनिट में होते हैं, तो उनके लिए एक सुरंग बनाई गई, टनल बनाई गई, जिसमें ऐसा होता है कि वर्टिकल विंड टनल है और इसमें हवाएँ चलती हैं। तो जैसा उस समय एटमॉस्फेयर होता है, जैसी लोगों को दिक्कतें झेलनी पड़ती हैं, तो उन सब दिक्कतों से पार पाने के लिए, ट्रेनिंग के लिए विभिन्न कॉम्बैट फ्री फॉल हज़ारों फीट की ऊंचाई से पैराशूट के साथ कूदने वाली स्थितियों का अनुकरण करने के लिए विशिष्ट गति पर हवा का एक स्तंभ जो बनता है, ये फ्री फॉल सिमुलेटर के रूप में कार्य करने वाला वर्टिकल विंड टनल है। भारत संयुक्त राष्ट्र की संस्था कोडेक्स एलिमेंटेरियस एलिमेंटेरियस कमीशन का सदस्य बन गया है। कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन संयुक्त राष्ट्र की संस्था है। यह खाद्य सुरक्षा और गुणवत्ता मानक निर्धारण निकाय है। नवंबर 2023 में भारत संयुक्त राष्ट्र की संस्था का सदस्य बन गया है। Codex codex Alimentarius commission CAC की कार्यकारी समिति की रोम, इटली में 27 से 30 नवंबर 2023 को बैठक हुई और बैठक में भारत को इस कमीशन में एशियाई क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने वाले सदस्य के रूप में सर्वसम्मति से चुना गया है। इसका सदस्य बनने से भारत को विभिन्न खाद्य उत्पाद श्रेणियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक निर्धारण प्रक्रिया में महत्वपूर्ण योगदान देने का अवसर प्राप्त हो सकेगा। कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन की स्थापना वर्ष उन्नीस में की गई थी 1963 में। वर्तमान में इसमें 189 देश है, जिसमें 188 देश और एक यूनियन, यूरोपियन यूनियन है। ये सब इसके सदस्य हैं। इसकी कार्यकारी समिति में एक अध्यक्ष है, तीन उपाध्यक्ष है और छः क्षेत्रीय समन्वयक होते हैं। तो एक अध्यक्ष है, तीन उपाध्यक्ष है और छह क्या है, क्षेत्रीय समन्वयक। शांति निकेतन तथा होयसल के पवित्र मंदिर समूह यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल वेस्ट बंगाल स्थित शांति निकेतन, जहां विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी, तथा कर्नाटक स्थित होयसल के पवित्र मंदिर समूह, जिसको हम शोर टेम्पल भी कहते हैं, जिनमें बेलूर है, वेलूर, हेलेबिड है तथा सोमनाथपुर के पवित्र मंदिर शामिल हैं, को संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO की विश्व धरोहर सूची में सितंबर 2023 में शामिल किया गया। विश्व धरोहर सूची में इन्हें शामिल करने का निर्णय यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की सऊदी अरब में रियाद में 10 से 25 सितंबर 2023 को संपन्न 45वीं सत्र की बैठक में लिया गया। इन दो स्थलों को मिलाकर यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल भारतीय स्थलों की कुल संख्या अब बयालीस हो गई है, 42 हो गई है। इनमें चौंतीस सांस्कृतिक स्थल कल्चरल प्रॉपर प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी श्रेणी में है, जबकि जो सात है प्राकृतिक स्थल जो नेचुरल प्रॉपर्टीज़ उसकी श्रेणी में है और एक मिश्रित है, तो मिश्रित वाला आपका कंचनजंगा है। इससे पूर्व यूनेस्को ने तेलंगाना में वारंगल स्थित काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर को तथा गुजरात के कच्छ जिले के हड़प्पाकालीन धौलावीरा को विश्व विरासत स्थल जुलाई 2021 में घोषित किया था। शांति निकेतन शांति निकेतन वेस्ट बंगाल को कोलकाता से 180 किलोमीटर उत्तर की ओर बीरभूमि जिले में स्थित है। तो ये जो शांति निकेतन पड़ता है, रविन्द्रनाथ टैगोर जी यहाँ पे निवास करते थे और ये कल्चरल हेरिटेज साइट है। यहाँ पे बेसिकली डिफरेंट लैंग्वेजेस को सिखाया जाता है, बहुत सारी कला और संस्कृति की चीज़ों को सिखाया जाता है और जो ट्राइबल समूह है उनकी कई सारी संस्कृतियों को संजो के रखा जाता है। तो एक तरीके का एक एजुकेशनल सेंटर है शांति निकेतन। पश्चिम बंगाल के कोलकाता से 180 किलोमीटर उत्तर की ओर बीरभूमि जिले में स्थित है, जिसे विश्व भारती के नाम से भी जाना जाता है। होयसल दक्षिण भारत का एक प्राचीन राजवंश था, जिसने 10वीं से 14वीं सदी तक कुल 317 वर्ष तक शासन किया। इसकी राजधानी पहले बेलूर थी, जिसे बाद में हलेबिड स्थानांतरित किया गया था। होयसल मंदिरों की शाश्वत सुंदरता व नक्काशीदार बनावट को भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत व हमारे पूर्वजों के असाधारण शिल्प कौशल का प्रमाण माना जाता है। होयसल के बेलूर, हेलेबिड व सोमनाथपुर स्थित मंदिर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण आईएसआई के तहत संरक्षित वैसे यहाँ पे एएसआई होना चाहिए, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे आईएसआई है, इंडियन पुरातत्व सर्वेक्षण है। तो इसके तहत संरक्षित स्मारक पहले से ही हैं ये। और रियाद में संपन्न यूनेस्को विश्व विरासत समिति की इस बैठक में भारत के दो स्थलों को, स्थलों सहित विभिन्न देशों के कुल 45 स्थलों को इस वर्ष विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है, जिसमें से 36 सांस्कृतिक स्थल श्रेणी के हैं और 9 प्राकृतिक स्थल श्रेणी के शामिल किए गए हैं। वर्तमान में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में कुल 1199 स्थल हो गए हैं, जिनमें से 933 सांस्कृतिक स्थल श्रेणी में आते हैं, 227 प्राकृतिक स्थल में आते हैं और 39 मिश्रित स्थल श्रेणी में आते हैं। कुल एक सौ अड़सठ विभिन्न देशों में फैले इन स्थलों में सर्वाधिक 59 इटली के हैं, 57 चाइना के हैं और बावन बावन फिफ्टी टू फिफ्टी टू जर्मनी और फ्रांस के और 50 स्पेन के हैं। उसके बाद भारत आता है। अब इसके बाद भारतीय वायुसेना का नया ध्वज है, उसके बारे में चर्चा करते हैं। भारतीय वायुसेना को उसका नया ध्वज 8 अक्टूबर 2023 को उसकी स्थापना के इक्यानवीं वर्षगांठ के अवसर पर प्राप्त हुआ। बहत्तर वर्ष के अंतराल के पश्चात वायुसेना को उसका नया ध्वज मिला है। इस ध्वज का अनावरण वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal V R Chaudhari ने 8 अक्टूबर 2023 को प्रयागराज में बमरौली स्थित वायुसेना के मध्य कमान मुख्यालय में किया। नीले रंग के नए ध्वज में सबसे ऊपर दाएँ कोने में भारतीय वायुसेना के लोगो प्रतीक चिन्ह क्रेस्ट को जोड़ा गया है, जिसके शीर्ष पर भारत के राजचिन्ह अशोक स्तंभ के शेर व देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते अंकित है। लोगो में हल्के नीले रंग का एक वलय हिमालयी ईगल को घेरे हुए है, जिस पर भारतीय वायुसेना लिखा है। तो लोगों में हल्के नीले रंग का एक वलय है जो हिमालयी ईगल को घेरे हुए है, जिस पर भारतीय वायुसेना लिखा है। भारतीय वायुसेना का आदर्श वाक्य नभः स्पर्श दीप्तम ईगल, नभः स्पर्शम दीप्तम ईगल के नीचे देवनागरी में सुनहरे अक्षरों में अंकित है। यह आदर्श वाक्य भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय और श्लोक चौबीस, श्लोक चौबीस से लिया गया है। तो अध्याय का नंबर है ग्यारह, श्लोक का नंबर है चौबीस, उससे यह वाक्य लिया गया है, जिसका अर्थ है वैभव के साथ आकाश को छुओ, touch the sky with glory. नए ध्वज में भी दाईं ओर नीचे वायुसेना को गोल निशान तथा ऊपर बाईं कोने में तिरंगा झंडा बरकरार है।
अंग्रेजी शासन के दौरान भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स को royal Indian air force R I A F कहा जाता था। आर आई ए एफ के ध्वज के ऊपर बाईं ओर अंग्रेजी झंडा यूनियन जैक बना हुआ था। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में यूनियन जैक के स्थान पर तिरंगा लगा करके नया ध्वज बनाया गया था। बहत्तर वर्षों के पश्चात अब नया ध्वज भारतीय वायुसेना को मिला है। चलिए चर्चा को यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।